साठोत्तरी या समकालीन कविता। साठोत्तरी या समकालीन कविता को हम साठोत्तरी कविता इसलिए कहते हैं कि 1960 के बाद की यह कविता है, हमारे वर्तमान काल से जुड़ी हुई है, इसलिए समकालीन कविता। यह कविता पहले की मान्यताओं के प्रति विद्रोह एवं आक्रोश व्यक्त करती है। इसमें जीवन की विसंगतियों, विडंबनाओं एवं क्रूरताओं पर तीखा प्रहार मिलता है। पड़ोसी देश के विश्वासघात, देश की परंपराओं, विडंबनाओं, रूढ़ियों ने भारतीय जनमानस में क्षोभ, आक्रोश, विद्रोह को जन्म दिया, जिसे इन कवियों ने अपने काव्य के माध्यम से इस समकालीन या साठोत्तरी कविता में व्यक्त किया है। इस काल के प्रमुख कवि रघुवीर सहाय, धूमिल, केदारनाथ सिंह, ज्ञानेंद्रपति, दूधनाथ सिंह, सौमित्र मोहन और बलदेव बंसी, नीलम मलयज, लीलाधर जंगोड़ी आदि है। साठोत्तरी कविता अपनी परिस्थितियों का सही दस्तावेज है। अब हम इसकी विशेषताओं पर चर्चा करें तो सबसे पहले आता है मोहभंग। साठोत्तरी कवि एक अनावश्यक व्यर्थ का मोह पाले हुए था, लेकिन पड़ोसी राष्ट्रों के अप्रत्याशित आक्रमणों से वह टूट गया। देश की स्वतंत्रता के बारे में सोचा था कि बेकारी मिटेगी, खुशहाली मिटेगी, सभी समस्याएँ हल होगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जबकि देश में भ्रष्टाचार, नैतिकता का पतन ही हुआ। मैंने इंतजार किया कि अब कोई बच्चा भूखा रहकर स्कूल नहीं जाएगा, अब कोई छत बारिश से नहीं टपकेगी, अब कोई किसी की रोटी नहीं छीनेगा। मैं इंतजार करता रहा। राजनीति पर टिप्पणी। राजनीतिक उलटफेर, षड्यंत्र, साजिश, दुष्चक्र का इन कवियों ने यथार्थ चित्रण किया। धूमिल ने दरअसल अपने यहाँ जनतंत्र एक ऐसा तमाशा जिनकी जान मदारी की भाषा है। धूमिल के इन शब्दों से राजनीति पर टिप्पणी पर इन्होंने यथार्थ चित्रण किया, उसका उसी का एक शॉर्ट में हम कह सकते हैं कि सारांश रूप में इन्होंने पूरी बात कह दी है। इन शब्दों से इन्होंने राजनीति पर टिप्पणी करते हुए गागर में सागर की बात कही है। आक्रोश का स्वर, इन इनको परंपरागत मान्यताओं के प्रति आक्रोश का स्वर रहा है। न मैं आत्महत्या कर सकता न औरों का खून। श्रीकांत वर्मा की ये पंक्तियाँ इसी आक्रोश को व्यक्त करती है। अभिव्यक्ति की अखंडता, इन्होंने अपनी अभिव्यक्ति की अखंडता खुलकर प्रकट की। वो किसी से दबे डरे नहीं, झुके नहीं। संत कबीर को जिस तरह धमकियाँ मिलती थी और वो उस युग में, तलवार के युग में उन्होंने अपनी मान्यताएं लिखी, इन्होंने आज के युग में भी अपनी अभिव्यक्ति की अखंडता को प्रकट किया। वे जो दूसरा गाल सामने कर देने का उपदेश थे, लोगों को नपुंसक बनाते रहे, नहीं थे वे हमारे पूर्वज नहीं थे। सपाट बयानी, इन्होंने अपने काव्य में शब्दों को स्पष्ट रूप से व्यक्त किया है, वो किसी बाहरी दबाव के इन्होंने काव्य की रचना नहीं की। तनाव एवं संत्रास, इस कविता में तनाव, संत्रास, विसंगतियाँ, अनिश्चितग्रस्त मानव का वर्णन है। वह हारा सा सहमा सा है, वह जीवन मूल्यों को कैसे खोजेगा? मैं बिल्ली की शक्ल में छिपा हुआ हूँ, औरों को टोता अपने से डरा हुआ हूँ। व्यंग। इस काव्य में संसद, राजनीति, मतदाता, समाज, व्यक्ति विशेष पर काफ़ी व्यंग मिलता है। अपने यहाँ संसद तेल की कहानी है, जिसमें आधा तेल है, आधा पानी है। इस काव्य में जो भाषा है, वह सीधे और आसान भाषा है। आम आदमी की भाषा में ये काव्य लिखे गए हैं और यह आसानी से समझ में आने योग्य भाषा का इस काव्य में प्रयोग हुआ है।